Hello my all YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने परिवार के साथ बहुत खुश होंगे। अभी सुबह सुबह का टाइम है और आज है मंडे, तो मैं आज नाश्ता नहीं बनाई हूँ क्योंकि कल संडे था और रात में जो लिट्टी बनाया था मैंने वो कुछ लिट्टी बच चुका था। बच चुका था नहीं, मैं तो एक्स्ट्रा बनाती हूँ कि सुबह में वही चलेगा, तो बस वही हम लोगों का आज नाश्ता है सुबह का। तो यहाँ कुछ अभी मैंने नहीं बनाया है, अभी लगभग साढ़े आठ बज रहा है और यहाँ कुहू के लिए मैंने बस ओट्स बनाया है, वही उसको खिला रही हूँ क्योंकि अभी कुहू के पापा घर में ही है। तो कुहू देख रही थी फ़ोन, तो मैंने सोचा कि चलो इसी बहाने उसको खिला लूँ। इसके बाद क्या होता है ना, वो फ़ोन ना हो उसके बाद पास तो खाती ही नहीं है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि अभी सुबह का जो उसका नाश्ता है वो मैं करा लेती हूँ। फिर दोपहर में जब वो आते हैं ना उस टाइम थोड़ा बहुत कुछ खाती है तो फ़ोन देखते ही खाती है। तो कुहू को खाना खिला रही थी और उधर मैंने पानी चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए, कपड़ा मुझे धोना था, तो फिर मैंने सारे कपड़े धो लिए और मैं अभी बाहर आई हूँ कपड़े डालने के लिए। आज का मौसम अच्छा है, कल तो मैंने बताया था ना बहुत ज़्यादा ख़राब मौसम था जिसकी वजह से मैं नहीं जा पाई थी पार्लर, लेकिन आज का मौसम बहुत अच्छा है, खिली खिली सी धूप निकली है। तो बस सारा कपड़ा मैं यहाँ धोकर डाल दे रही हूँ क्योंकि मौसम यहाँ कभी भी बदल जाता है, कब धूप कब बरसात कब आ, मतलब आ, क्या कर दे कुछ नहीं बोल कहा जा सकता है यहाँ का मौसम का। इसीलिए मैंने ना सबसे पहले कपड़ा ही धोया है। हस्बैंड चले गए थे ऑफिस और मैं सोची कि सबसे पहले कपड़ा धो ले रही हूँ, उसके बाद कुछ काम करूँगी। तो देख सकते हैं यहाँ मेरी तीनों जो रस्सी है ना, मेरा यहाँ मैं तीन रस्सी बांध के रखी हूँ और तीनों रस्सी पे मेरा आज कपड़ा भरा हुआ है। दो तीन कपड़े कल के ही थे, मैंने ऐसे ही बस पानी में भिगो कर और धोकर डाल दिया था और बाकी सारा आज धोया है मैंने। और ये है आज बाहर का मौसम, धूप बहुत अच्छा निकला हुआ है तो बहुत अच्छा लग रहा है आज बाहर में। लेकिन अभी तो मैं चलूँगी अंदर क्योंकि मुझे अभी सारे काम करने हैं। तो अभी मैं कपड़े सारे धो करके और उसके बाद डायरेक्ट आ गई हूँ यहाँ अपने बेडरूम में। शुरुआत तो मेरा यहीं से होता है, हर रोज़ की तरह आज भी हो रहा है, क्योंकि सबसे पहले यही होता है ना कि रूम को समेटो, रूम, रूम को सब जब तक सही से सारे सामान नहीं रखो, बेड सही नहीं करो, कितना भी काम कर लूँ फिर मन नहीं भरता। तो इसीलिए ना शुरू मैं यहीं से करती हूँ हमेशा, और यहाँ जब साफ़ कर लेती हूँ ना तो धीरे धीरे सभी चीज़ें आराम से मैं कर लेती हूँ। तो यहाँ कुहू भी अभी मेरे साथ में ही है और बहुत परेशानी होती है इसको साथ में लेके का मतलब बेड सेट करने में तो बहुत होती है। ये जब मैं बेडशीट लगाती हूँ ना उस समय में बहुत ज़्यादा परेशान करती है वो मुझे। देख सकते हैं आप लोग, इसका यही रहता है कि ये चाहती है कि बस तुम झुको और मैं तुम्हारे ऊपर चढ़ के बैठ जाऊँ।
तो बच्चों के साथ काम करने में दिक्कत तो होता है, लेकिन क्या है ना, बच्चे मतलब मैं तो अपना बोलूँ तो कुहू है तो बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ जैसा कि ईटानगर में मैं अकेली हूँ और आसपास कोई है भी नहीं फैमिली वाले, एक निकू के मम्मी है तो वो भी अपने बच्चों में लगी रहती है और बाकी पूरा दिन मैं अकेली रहती हूँ, रहती मतलब कुहू अगर नहीं रहती मेरे साथ तो तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मतलब दिन कैसे निकल जाता है पता ही नहीं चलता। गुस्सा भी आता है क्योंकि काम के टाइम में बच्चे अगर डिस्टर्ब करें ना तो गुस्सा तो आता ही है, लेकिन बाद में अगर यही सोचती हूँ ना तो बहुत अच्छा लगता है कि नहीं, कम से कम है साथ में तो चलो टाइम निकल जा रहा है। तो यहाँ बिस्तर मैंने लगा लिया, मतलब ठीक कर लिया बेड, और अब बारी आती है इधर अलमारी पे जो थोड़े बहुत सामान रखे रहते हैं ना, उसमें से कुछ कुछ कुहू के खिलौने हैं जो कि मैं बहुत ये फेंक देती है उधर उधर, बहुत गंदे होते हैं, तो मैंने ऊपर ही लगा रखा है क्योंकि ये खेलती नहीं है उसके साथ। कभी कभी मांग लेती है तो उतारती हूँ तो वही इधर उधर हो जाते हैं, इसीलिए एक बार अलमारी को अच्छे से कर लेती हूँ। और इसके पापा जब पढ़ाई करते हैं ना तो एक अलमारी का जो रैक है उसमें उनका ही कॉपी किताब सारा भरा रहता है, तो वो उसमें बार बार निकालते रखते रहते हैं, तो जैसे वैसे तैसे रखे रहते हैं, तो उसको ठीक से रखती हूँ। उसके बाद अभी फिर मैं कर रही हूँ अभी झाड़ू। और जब से इधर वाली खिड़की खोली है ना तो बहुत अच्छा रोशनी आने लगा है रूम में, लेकिन ये क्या होता है ना, वीडियो शूट करने के टाइम में ना बहुत अजीब सा मतलब अच्छा क्लीन क्लीन नहीं दिखता, इसीलिए मैंने अभी ना दोनों ही लाइट जलाया हुआ है रूम का, तब जाके थोड़ा ठीक लग रहा है। तो सारे रूम में किचन में झाड़ू देने के बाद अभी मैं लगा रही हूँ पोछा। और मैंने इसे बोला, कुहू को बोला मैंने कि तुम बाहर वाले रूम में खेलो, मुझे पोछा लगा लेने दो, मैं पंखा चलाकर पोछा लगा ले रही हूँ, इस रूम में फिर आ जाना। लेकिन बच्चे ना परेशान करने में ही बच्चों को <laughs> अच्छा लगता है। तो आज ना मैं बहुत जल्दी उठ गई थी, अब तो मौसम थोड़ा अच्छा करने लगा है ना, थोड़ा दिन भी बड़ा कर रहा है और गर्मी भी थोड़ी थोड़ी सी हो रही है। तो सोच रही हूँ अब रूटीन चेंज करूँ, क्योंकि हर बार मतलब एक ही चीज़ कर करके ना बोरिंग सा लगता है, सेम टाइम उठो सेम काम करो। तो आज मैं पता है मैं उठ गई थी लगभग पाँच बजे ही, और उसके बाद उठी, थोड़ा सा बैठी, उसके बाद फिर मैंने चाय बनाया झाड़ू करने के बाद, झाड़ू बर्तन करने के बाद। और नहीं पह, उससे पहले मैंने एक्सरसाइज़ की। आप लोग देख सकते हैं मेरा शरीर ना बहुत बेकार सा लगने लगा है। मतलब घर के काम काज में इतने हम बिज़ी हो जाते हैं ना कि हमको, हम लोगों को पता भी नहीं चलता कि मतलब हमारे ऊपर, मतलब हम, हमारे शरीर को किस तरह से हमें रखना है, फिट रखना है या कुछ भी। तो मुझे ये चीज़ ना इन अब ये एहसास होने लगा है, तो मैंने सोचा कि नहीं अब मैं एक्सरसाइज शुरू करती हूँ। तो बस आज से ही शुरू किया है मैंने एक्सरसाइज। उधर तो करती थी, बीच बीच में कुहू की वजह से मेरा छूट जाता था, जिसकी वजह से ये मेरी हालत हो गई, नहीं तो पहले मैं करती थी। कुहू के साथ ऐसा है ना कि मैं जब एक्सरसाइज करने जाती हूँ तो बस इसका शुरू हो जाता है और रोने लगती है, या फिर मुझे नहीं करने देती, मेरे ऊपर चढ़ के बैठ जाएगी, ऐसे करने लगती है।
तो इसीलिए मैंने ना छोड़ दिया था, मैं नहीं कर पाती थी और जब भी कोशिश करती थी कि नहीं जा रही हूँ उठ के करने तो इसका रोना शुरू हो जाता था। तो इसी वजह से मेरा छूट गया, जिसकी वजह से मेरी ये हालत हो गई। मुझे बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है अभी अपना जब फिगर देखती हूँ ना तो मुझे बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है। तो फिर मैंने सोचा अब जो भी हो, लेकिन मैं एक्सरसाइज तो करूँगी ही।
तो दोस्तों तो गाइस कैसे हैं आप सभी? मैं तो ठीक हूँ। और अभी मौसम चेंज होने लगा है ना तो अभी थोड़ा रूटीन भी मैं चेंज कर रही हूँ। आज से ही सोचा है कि मतलब अब ना कोशिश करूँ कि जल्दी से काम ख़त्म करूँ। तो अभी तक तो सारा काम ख़त्म हो चुका है, अभी बारह बज रहा है और अभी मैं नहा ली हूँ। अभी कुहू को सुला करके और थोड़ा सा बाल वाल अपना ठीक किया है मैंने। और आप सभी से एक बात कहना था मुझे कि मेरे जो लोग मेरे शॉर्ट वीडियो देखते हैं ना, उन सब के लिए मैं कहना चाहूँगी कि अगर आपको मेरी शॉर्ट वीडियो अच्छी लगती है और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो अभी मेरा जो है एक सुपर thanks का जो फीचर्स होता है ना, वो इनेबल हो चुका है। तो अगर आप चाहते हैं मुझे सुपर thanks देना तो आप दे सकते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं इस पर आप सभी से बातें करूँ, मैं आप लोगों को बताऊँ। बहुत लोगों को पता है ये बातें, लेकिन बहुत लोग नहीं जानते। तो अगर आप मुझे सुपर thanks देना चाहते हैं तो शॉर्ट वीडियो अगर आप मेरी देखते हैं तो आप, आपको वहाँ पे ही एक ऑप्शन आएगा सुपर thanks का, वहाँ पे आप क्लिक करके मुझे दे सकते हैं। और चलिए, अभी तो कुहू सो गई। मैंने सोचा था अभी निक्कू के घर भेजूँगी इसको, क्योंकि वहीं जाने के लिए रो रही थी, लेकिन सो चुकी है तो अभी रहने देते हैं। दूध पिलाने लगी मैं तो सो गई है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे सोई हुई है, पूरा मैंने ओढ़ा दिया है, क्योंकि अभी मौसम अंदर का ना थोड़ा ठीक नहीं है, ठंडा लग ही रहा है। और ये देखिए यहाँ पे खिड़की हम लोगों ने खोल दिया है, थोड़ा थोड़ा गर्मी का मौसम होने लगा है ना, तो इसीलिए खिड़की ज़रूरी है ना, हवाएं अब ज़रूरी है। पहले तो हमें हवा नहीं चाहिए था रूम में, इसलिए हम लोगों ने बंद करके रखा था शीशा को भी और जो जाली है उसको भी। तो शीशा जो है वो हटा दिया है, तो रोशनी आ जा रही है रूम में, मतलब अच्छा खासा रोशनी हो रहा है रूम में। तो लाइट तो ऑफ ही रख रही हूँ अभी। और चलिए मैं बाल वाल झाड़ ली हूँ, आज थोड़ा सा जल्दी रेडी हो गई हूँ, लेकिन अभी खाना बनाना बाकी है, तो चलते हैं किचन में। और आप लोगों में से बताइएगा कौन कौन लोग मेरे शॉर्ट वीडियो देखते हैं और किस किस को अच्छा लगता है। आप चाहे तो सुपर thanks दें और नहीं तो कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो चलिए अभी चलते हैं किचन में और बनाते हैं खाना।
तो जैसे ही मैं किचन में गई ना तो कुहू के पापा का कॉल आ गया था कि हम पानी तो ख़त्म हो गया था हम लोगों का, जो हम लोग पानी सप्लाई पीने वाला मंगाते हैं। तो मैंने उन्हें सुबह ही बताया था, तो उन्होंने कॉल करके बोला कि ऑटो वाले अंकल जा रहे हैं तो मंगा लेना। तो फिर ये आ गए थे, फिर मैं इनको पैसा देकर भेजी थी। तो बस अभी ये आए हुए हैं पानी लेकर के, ये पानी मैं रख लूँ, उसके बाद फिर मैं चलूँगी किचन में।
यहाँ पर यही दिक्कत होता है ना कि पानी के लिए ना आपको बहुत सोचना पड़ेगा। तो पानी तो आ गया तो टेंशन ख़त्म हो गई, क्योंकि यही सोच रहे थे किस तरह से करेंगे अगर पानी नहीं आया तो, क्योंकि एक बॉटल पानी था, मतलब एक लीटर ही पानी बचा हुआ था मेरे पास, सब पानी ख़त्म हो चुका था। तो अभी मैं किचन में आई हूँ और सबसे पहले यहाँ चढ़ा रही हूँ दाल। आज मुझे ना चूड़ा फ्राई करना है, बहुत दिन से सोच रही थी, मंगा कर तो रखा था चूड़ा, मतलब पोहा, हम लोग चूड़ा बोलते हैं, हमारे यहाँ चूड़ा ही बोला जाता है। तो वही फ्राई करना था मुझे, बहुत दिन से रखा हुआ था तो टाइम ही नहीं मिल पा रहा था। फिर आज मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा जल्दी भी हो गया है मेरा काम, तो क्यों ना मैं सब सब्ज़ी बनाने से पहले, वैसे सब्ज़ी नहीं, आज मुझे आलू और पत्ता गोभी की भुजिया मैं बनाऊंगी। तो मैं सोची कि उससे पहले ना मैं यहाँ पर अभी इसको चूड़ा को ही फ्राई कर ले रही हूँ। थोड़ा सा मेरे पास आज टाइम बच गया था। ऐसा होता है क्योंकि आप जल्दी उठ जाओ ना और जल्दी जल्दी काम ख़त्म कर लो तो टाइम बहुत बच जाता है हमारे पास, मतलब टाइम रहता है एक्स्ट्रा कामों के लिए। तो यहाँ मैं छान रही थी उसे, लेकिन कुछ भी निकला नहीं, तो इसीलिए मैं डायरेक्ट अब डाल दे रही हूँ सारा कटोरी में। और इधर अभी मैं करूँगी चूड़ा फ्राई। और टाइम मतलब कितना भी शुरू शुरू में होता है ना कि अगर आप कुछ बदलना चाहते हैं, अपने लाइफ को चेंज करना चाहते हैं, अपने लाइफ में कुछ चीज़ें, अपना रूटीन चेंज करना चाहते हैं, तो शुरू शुरू में आप कितना भी कोशिश करिए, समय आपको वहाँ तक पहुँचा ही देगा। तो ऐसा, और मेरे साथ तो ऐसा इसलिए होता है ना कि मैं कितना भी कोशिश कर लूँ कि जल्दी सारा काम ख़त्म कर लूँ और जल्दी जल्दी सब चीज़ हो जाए, लेकिन कुहू है कि कुहू के वजह से कुछ ना कुछ इस तरह से हो ही जाता है ना कि मैं ले देकर वहीं पहुँच जाती हूँ। मैंने उसे सुलाकर मतलब मैं आ चुकी थी, तो मैं सोची कि टाइम बचा हुआ है तो चलो जल्दी से चूड़ा फ्राई कर ले रही हूँ, उसके बाद बनाऊँगी भुजिया। फिर मैंने इधर चढ़ा भी दिया और बस वो दो से चार मिनट ही सोई और वापस उठ गई। तो फिर मतलब बीच बीच में इतना डिस्टर्ब हुई कि मतलब मेरा टाइम ले देकर वहीं आ गया। तो जब उठ गई तो मैं वापस इसको लेकर के यहीं किचन में ही आ गई थी, क्योंकि बार बार रो रही थी तो मैं उसको यहीं लेकर के आ गई। और मैंने यहाँ थोड़ी देर के लिए यहाँ पे बैठा दिया था, बोल रही थी कि मम्मा मुझे देखना है क्या बन रहा है, तो मैंने उसको थोड़ा ऊपर बैठाया चढ़ा के, तो देखी। उसके बाद फिर बाहर चली गई है क्योंकि निक्कू आ चुकी थी। जैसे ही मैंने कुहू को सुलाया ना, वैसे ही निक्कू आई थी। निक्कू आई तो उसकी आवाज़ थोड़ी सी भी अगर चली जाए कान में तो बस उसका कितना भी भारी भरकम नींद हो, कुछ भी करती रहे, दौड़ कर भागती है। तो बस वह वही आने की वजह से, निक्कू को आने की वजह से वो उठ गई थी। तो फिर अभी दोनों बच्चे बाहर में खेल रहे हैं, वैसे खेलते कम और मुझे परेशान बहुत ज़्यादा करते हैं। बाहर में बस उन लोग इतना दौड़ते हैं, मतलब जो घर है ना, घर का पूरा चक्कर लगाते रहते हैं। और इधर उधर नाली है, कंकड़ वगैरह, पत्थर वगैरह है, तो मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है और दोनों बार बार गिरते रहते हैं। इस वजह से मुझे ज़्यादा टाइम उन्हीं लोगों को देना पड़ता है और इसी वजह से मुझे आज लेट भी हो गया। वहीं मतलब लगभग मुझे खाना बनाते दो बज ही गया था। तो वैसे तो मैंने चूड़ा सिंपल सा फ्राई किया, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा था। अभी मैंने फ्राई किया तो हस्बैंड आ चुके थे, मैंने उन्हें थोड़ा सा दिया खाने के लिए, तो बोले नहीं बहुत अच्छा लग रहा है।
सो फाइनली गाइस सारा काम हो गया मेरा। अभी लगभग साढ़े तीन बज रहा है, सारे काम ख़त्म करके और खाना वाना खाने के बाद मैं थोड़ा सा आराम कर रही थी क्योंकि आज ना मुझे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है मेरे हाथों में यहाँ पे। पता नहीं मैं सैटरडे को मैंने बैडमिंटन खेला था, उस वजह से हो रही है शायद, अभी कमज़ोरी है। और मतलब मैं खेलती हूँ, हमेशा ही खेलती हूँ, संडे और सैटरडे दो दिन अपने हस्बैंड के साथ शाम में आधा घंटा या एक घंटा खेलती हूँ मैं। तो पहले भी मैंने खेला तो मुझे कमज़ोरी लगता है कि उसी की वजह से हुई, क्योंकि मैं बहुत जोश में खेलने लगती थी हार जीत के चक्कर में। और फिर उसके बाद तबीयत ख़राब होने के बाद मैंने छोड़ दिया था, तो मैंने सोचा कि फिर से स्टार्ट करती हूँ। तो सन सैटरडे को खेला था, संडे को तो नहीं खेली थी कल, सन सैटरडे को खेला था। उसी वजह से मुझे लगता है। वैसे आजकल ना मैं एक्सरसाइज भी कर रही हूँ, मेरा टमी जो बाहर आ रहा है ना, तो मैं सोच रही हूँ कि थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करूँ ताकि अभी सही हो जाए। तो हो सकता है मुझे उसी वजह से ये दर्द हो गया है, क्योंकि ज़्यादा इस पे लोड आया और मैं लेफ्टी हूँ तो मैं इसी हाथ से बैडमिंटन खेल खेलती हूँ, तो इस वजह से मुझे लगता है इसमें दर्द है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो मैं भी थोड़ा सा आराम कर रही थी। खाना वाना खाने के बाद ना कुछ भी काम नहीं किया, कोई कैमरा हिल रहा है, हिला नहीं, तो कुछ भी काम अभी नहीं किया है मैंने। किचन अभी पड़ा हुआ ही है। उसके बाद ना आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं <laughs> रेडी हुई हूँ, तो मजबूरी होती है, क्या कर सकते हैं। अभी ना मैं शॉर्ट जो बनाती हूँ तो मैं दो चार रखती हूँ एक बार बना करके, ताकि अगर कभी इमरजेंसी हो नहीं बना पाऊँ, क्योंकि वीडियो बनाने के लॉन्ग वीडियो के साथ शॉर्ट भी रोज़ रोज़ मतलब कर पाना शूट नहीं पॉसिबल हो पाता है मेरे से, घर के टोटल काम के साथ कुहू को भी संभालना रहता है, इसलिए तो मैं दो दिन या तीन दिन पे बनाती हूँ। तो आ, मतलब सारे जितने भी थे सारे ख़त्म हो चुके थे, तो मुझे इसीलिए मजबूरी था, बनाना था, तो इसीलिए अभी मैं थोड़ा सा कैसे भी कर कर रेडी हुई थी। बाल बस जैसे झाड़ा था वैसे ही झाड़ा हुआ है, थोड़ा सा लिपस्टिक लगा ली हूँ और बस। फिर भी हाँ ठीक, को मेरे लिए चाय लाई है, मैं चाय पी रही हूँ। यम्मी। तो हाँ thank you Kuhu, thank you. तो वैसे ही करती है, <laughs> बस बना बना के कुछ कुछ देती है। अभी तो मैंने बोला है उसको कि मेरा हाथ ठीक नहीं लग रहा है बेटा, खेलो थोड़ा सा, तो खेल रही है। तो अभी किचन का काम पड़ा हुआ है, शॉर्ट्स बना रही हूँ अभी मैं। अभी एक मैंने दो बना लिए हैं, तो अभी अपलोड किया है मैंने। अपलोड होने में टाइम लगता है ना, तो उसी बीच क्या करती हूँ कि कुछ कुछ काम भी करते रहती हूँ, क्योंकि टाइम को मैनेज करना होता है ना हमारे पास, क्योंकि हम अकेले ही हैं सब चीज़ करने वाले, और सारी चीज़ें टाइम पे करनी ही होती है। तो बस अभी मैं एक दो और बनाऊंगी, उसके बाद अभी किचन का काम करूंगी, बर्तन वर्तन धोने हैं थोड़े बहुत, रूम में भी सब झाड़ू भी लगाऊंगी एक बार।
तो चलिए आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट ज़रूर करिएगा, सपोर्ट ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। आप सबका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, आप लोगों को शायद लगता भी होगा कि इतना रिक्वेस्ट, लेकिन ज़रूरी है क्योंकि आप ही लोग हमारे लिए सब कुछ हैं। हम लोग चाहे कितनी भी मेहनत कर लें, अगर आप सभी का सपोर्ट नहीं रहेगा तो हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो प्लीज़ अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। जिस तरह मेरे शॉर्ट वीडियो में आप लोगों ने इतना सारा प्यार दिया है, मेरे लॉन्ग वीडियो को भी उतना ही प्यार दीजिए ताकि मैं इसी तरह यूट्यूब पर बनी रहूं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि हाथ में दर्द बहुत है तो आगे का कुछ शूट करने का मन भी नहीं है और कर भी नहीं पाऊँगी। तो बस मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, फैमिली के साथ रहिए, खुश रहिए। चलिए टेक केयर, बाय बाय।